Online tutorial Guruji की इस वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। सब्सक्राइब का बटन दबाने के बाद इस बेल आइकन को दबाकर हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं।
तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको फटाफट बता देता हूं कि Bank of Baroda के ATM card ki Limit आप अपने bob world app के थ्रू कैसे बढ़ा सकते हैं या अलग-अलग online payment के लिए उसे कैसे Enable या Disable कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको ओपन कर लेनी है अपनी bob world app. तो चलिए फटाफट हम भी ओपन कर लेते हैं bob world app को। bob world app open होने के बाद अब आपको 4 डिजिट का लॉगिन पिन डाल के आपको अपने bob world अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर जैसे ही अपना लॉगिन पिन डाल के आप ओके करेंगे तो आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। अब होम पेज पर ही आपको नीचे एक कार्ड्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहला ही ऑप्शन आपको दिखाई देगा व्यू कार्ड्स का। आपको दोबारा से इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आपको आपका ATM card शो होगा। उसी ATM card के नीचे आपको योर करंट एक्टिव चैनल्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इस पर क्लिक करके दोबारा से नीचे यहाँ पर एक बार क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। तो चलिए वन बाय वन आपको सभी ऑप्शंस को समझा देता हूँ। अब इसमें सबसे पहला ही ऑप्शन है कॉन्टैक्टलेस। देखिए, अगर आप इस ऑप्शन को एक्टिवेट कर देंगे तो फिर आप अपने कार्ड से कॉन्टैक्टलेस पेमेंट भी कर सकते हैं और ATM से कॉन्टैक्टलेस पैसे निकलवा सकते हैं। दोस्तों, कॉन्टैक्टलेस का मतलब होता है ATM card को मशीन में बिना लगाए पेमेंट कर देना। तो इस तरीके से आप जो है कॉन्टैक्टलेस पेमेंट कर पाएंगे अगर इस ऑप्शन को आप यहाँ से ऑन या ऑफ कर लेंगे। उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपको डोमेस्टिक के नीचे दिखाई देगा सेट online transaction ATM। अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो फिर आप अपने देश में यानी कि इंडिया में किसी भी ATM से पैसा निकलवा पाएंगे। अगर आप इसे ऑफ कर देंगे तो फिर ATM मशीन से आप इस कार्ड का यूज़ करके पैसा नहीं निकलवा पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है सेट online transaction POS। दोस्तों, POS का मतलब होता है पॉइंट ऑफ सेल। अगर मैं आपको सरल भाषा में कहूँ तो POS बेसिकली मशीन्स होती है जिस मशीन में आप अपना कार्ड स्वाइप करके online payment करते हैं किसी भी शॉप वगैरह पे। तो अगर आप इसे ऑन रखेंगे तो उस मशीन पे स्वाइप करके आप अपने कार्ड से पेमेंट कर पाएंगे, और अगर इसे ऑफ करेंगे तो फिर आपके कार्ड के थ्रू किसी भी मशीन में स्वाइप करके online payment नहीं होगी। उसके बाद है next option set online transaction e com. दोस्तों, ई कॉम का मतलब होता है ई कॉमर्स, यानी कि आप ई कॉमर्स वेबसाइट पर कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदते टाइम जो अपने कार्ड से ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, जैसे कि अमेज़न या फ्लिपकार्ट वगैरह पे, तो अगर इस ऑप्शन को आप ऑन करेंगे तो ही इस कार्ड से आप जो है ई कॉमर्स वेबसाइट पर ऑनलाइन पेमेंट कर पाएंगे। और अगर इसे आप यहाँ से ऑफ कर देंगे तो फिर किसी भी ई कॉमर्स वेबसाइट पर आप इस कार्ड के थ्रू online payment नहीं कर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शंस यहाँ पर सेम यही ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन ये अब इंटरनेशनल यानी कि देश से बाहर यूज़ करने के लिए किन्हीं दूसरे देशों में, तो इन तीनों ऑप्शन का मतलब वही है, लेकिन अब ये इंटरनेशनल यूज़ के लिए आप इसे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए यहाँ पर नीचे दोस्तों सेट ATM limit में आपको ऑप्शन मिलता है। अब इसमें देखिए मैक्सिमम अमाउंट एक दिन का पचास हज़ार रुपये है। आप यहाँ से इस लिमिट को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस तरीके से जितनी भी लिमिट आप यहाँ पे सेट करेंगे ना, उतने ही अमाउंट आप ATM मशीन से इस कार्ड के थ्रू निकलवा पाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर पचास हज़ार सेट कर दिया, तो मैक्सिमम हालांकि पचास हज़ार ही होती हैं, उससे ज़्यादा आप सेट नहीं कर पाएंगे, लेकिन पचास से कम आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। जैसे बीस सेट कर दी तो फिर आप बीस ही निकलवा पाएंगे एक दिन में। उसके बाद ये देखिए सेट पीओएस और ई कॉमर्स का लिमिट का मतलब होता है कि आप इस कार्ड के थ्रू online payment machine के द्वारा या फिर ऑनलाइन डिटेल डाल के कितनी कर सकते हैं, तो वो लिमिट भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। मैक्सिमम ये दो लाख होती है, आप इससे कम भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखना, जो भी अमाउंट आप यहाँ पर सेट करोगे वही अमाउंट या उससे कम अमाउंट की ही पेमेंट फिर आपके कार्ड से एक दिन में, ध्यान रखना ये सभी जो लिमिट मैं आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ पर डे की लिमिट है, यानी इतनी लिमिट आपको एक दिन में फॉलो करनी है। जैसे मैंने अगर पॉइंट ऑफ सेल या ई कॉम में लिमिट में यहाँ पर एक लाख मान ली सेट कर दिया, तो फिर मैं एक दिन में पॉइंट ऑफ सेल या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट पर या फिर मशीन पर स्वाइप करके ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख तक की ही online payment कर पाऊंगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर limit set कर सकते हैं। सारी limit set करने के बाद और अपने मन चाहे ऑप्शंस को डोमेस्टिक या इंटरनेशनल लेवल पर ऑन या ऑफ करने के बाद आपको नीचे दिए गए कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपसे आपका ट्रांजैक्शन पिन मांगा जाएगा। तो अपनी bob world app का फोर डिजिट का ट्रांजैक्शन पिन डाल के जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपकी सेटिंग अपडेट हो जाएंगी आपके कार्ड में। उसके बाद आपने जो यहाँ पर फीचर अनेबल या डिसेबल किए हैं या जो limit set की है उसके हिसाब से ही आपका कार्ड जो है रिस्पॉन्स करेगा या उसके हिसाब से ही अपने ATM card को आप यूज़ कर पाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने ATM card में लिमिट्स लगा सकते हैं, घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही अलग-अलग चैनल्स या पोर्टल्स या फिर ई कॉमर्स या फिर स्वाइप मशीन पर आपको अपने कार्ड से पेमेंट करनी है या नहीं करनी, वो फीचर्स भी आप जो मैंने आपको बताया उस तरीके से उन्हें ऑन या ऑफ करके अपने ATM card को पूरी तरीके से सिक्योर बना सकते हैं। दोस्तों bank of baroda के ऊपर मैंने एक यही वीडियो नहीं बल्कि इसके अलावा और भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, जिनमें मैंने बताया कि आप bank of baroda की अलग-अलग सर्विसेज के लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ bob world app और इंटरनेट बैंकिंग के अलग-अलग फीचर को आप ऑनलाइन कैसे यूज कर सकते हैं, उनकी वीडियो भी आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। उस प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करके आप अलग-अलग वीडियो को देख सकते हैं।
दोस्तों, अगर इस video से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल है तो मुझे नीचे comment करके पूछिए, मैं जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब दूंगा। साथ ही साथ जाने से पहले प्लीज़ इस video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब ही <coughs> साथ ही साथ जाने से पहले इस video को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचने के लिए मदद करेगा। और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं लगेगा कि मेरे चैनल पर कब नई video आई। और मेरे चैनल पर आपको एक से एक काम की Useful video मिलेगी जो आपकी डेली लाइफ को बड़ा आसान बना देंगी। तो चलिए दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। मैं जल्द हाजिर होऊंगा एक नई video के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।